बार बार मैं कहा हूँ, उनका राजनीति का अंतिम ड्रामा सब चल रहा है। माने एक विदाई होता है जो सम्मानजनक विदाई होता है, अब वो जिस जिस राह पर हैं कहीं सम्मानजनक विदाई भी उनका नहीं न हो। एक प्रमाण पत्र बनाने में छात्र को क्या कठिनाई हो रही है, थाना किस तरह से लूट रहा है, इनको दिख रहा है भारतीय जनता पार्टी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities. मैं हूं आपके साथ शिवम। जेडीयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष Upendra Kushwaha ने कल बड़ा हमला बोला है और उन्होंने साफ तौर पे कहा कि Upendra Kushwaha को दरकिनार करने का मतलब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को कमज़ोर करने का। ऐसे में इस वक्त हमारे साथ बीजेपी के विधायक हरिभूषण ठाकुर बचौल हैं, हम उनसे बात करेंगे। जिस तरह से लगातार Upendra Kushwaha अपनी ही पार्टी पर सवाल उठा रहे हैं, किस रूप में देखते हैं?
देखिए, उनके एक स्टैंड का मैं समर्थन करता हूं कि जदयू के बड़े नेता हैं और कह रहे हैं कि कुछ Deal हुआ है और Deal उनको पता नहीं है, तो वैसे नेता को जो दिग्गज नेता है जदयू में, उनको तो स्टैंड का जानकारी होना चाहिए जी जदयू और आरजेडी का क्या हुआ है कोई Deal. तो अगर उनको Upendra Kushwaha जी को जानकारी दिए बिना अगर Deal कर लिए हैं तो स्वाभाविक है उनको कष्ट होगा और उसी का वो प्रकटीकरण कर रहे हैं।
पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तो कह रहे हैं कि हम जिसको आगे बढ़ाते हैं वही भाग जाता है, कुछ अनाप शनाप बोलते रहता है।
मुख्यमंत्री जी को इस बात बात पर पुनर्विचार करना चाहिए कि आखिर क्यों ऐसा हो रहा है। या तो आप गलत लोगों को बढ़ा रहे हैं, या आप में कोई कमी है जो जिसको बढ़ा रहे हैं उसको आप पर विश्वास नहीं हो रहा है। तो निश्चित रूप से देखिए, नीतीश जी अब बार बार मैं कहा हूं, उनका राजनीति का अंतिम ड्रामा सब चल रहा है, उनका पारी अब समाप्ति की ओर है। जितना जल्द हो बिहार को छोड़ दें, तेरह करोड़ जनता का भला होगा। बिहार को उन्होंने बहुत कुछ दिया तो बिहार वासियों ने भी उनको बहुत कुछ दिया। अब वो अपने माने एक विदाई होता है जो सम्मानजनक विदाई होता है, अब वो जस जिस राह पर हैं कहीं सम्मानजनक विदाई भी उनका नहीं न हो।
कल कर्पूरी जी की जयंती थी, जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह भी बीजेपी पर हमलावर थे, कह रहे थे कि भाजपा वाले लोग जातीय जनगणना का विरोध करते हैं।
हम लोग कैबिनेट में नहीं थे। अब इन लोगों को बस जातीय जनगणना, इनको प्रखंड में क्या हो रहा है सो देखना चाहिए, ब्लॉक में क्या हो रहा है, थाना में क्या हो रहा है सो देखना चाहिए, जिला में लूट मचा हुआ है सो देखना चाहिए, आंगनबाड़ी सेविका सहायिका क्या रही कर रही है सो देखना चाहिए, क्या एक प्रमाण पत्र बनाने में छात्र को क्या कठिनाई हो रही है, थाना किस तरह से लूट रहा है, इनको दिख रहा है भारतीय जनता पार्टी। इनको अपने ये क्या कर रहे हैं बिहार में, बोलेंगे तो मुफ्त के अनाज में भी कितना बड़ा चोरी कर रहा है ये लोग, जो कोरोना काल में दिया जा रहा है, कोरोना काल के बाद से अभी तक। आंगनबाड़ी में क्या हो रहा है, क्या हो रहा है? आशा को कहते कि परमानेंट करेंगे, पहले सिग्नेचर में कहते कि दस लाख नौकरी देंगे, तो ये चलो न आवे तो आंगन टेढ़ा। ये भारतीय जनता पार्टी से इनको क्या लेना देना है? ये अपना देखे ना, जब अपना क्या हो रहा है ना, अपने पार्टी में इनको एका है न इनके परिवार में एका है, एक दूसरे को आरसीपी बाबू, ललन बाबू, कुशवाहा जी इसी में लगे हुए हैं। तेरह करोड़ जनता को देख भी नहीं रहे हैं। ये सब हताशा निराशा में अब देख रहे हैं कि बिहार की जनता हमारे साथ नहीं है, इसलिए कुछ बोल रहे हैं बीजेपी पर।
एक आखिरी सवाल, बिहार के सिवान जिला में एक बार फिर से जहरीली शराब पीने से लगभग छः लोग से ज़्यादा व्यक्तियों की मौत हो चुकी है और जो आंकड़ा है लगातार बढ़ते ही जा रहा है।
देखिए, ये आंकड़ा तो छः नहीं है, सब जगह ज़्यादा है। हॉस्पिटल जो सरकारी में जाता है उसका आंकड़ा आपके पास है ना, और जो प्राइवेट में इलाज कराया, बगल में यूपी है वहाँ जो इलाज कराया, तो ये तो शराबबंदी बिल्कुल विफल है और जानलेवा साबित हो रहा है। प्रत्येक दिन कहीं ना कहीं बिहार में घटना घट रही है, लोग लोक लाज से भी नहीं बोलता है। क्या कहा जाए, ये जिद्द है इनका।
चलिए, हमारे साथ बीजेपी के विधायक हरिभूषण ठाकुर बचौल थे, जिन्होंने साफ तौर पे कह दिया है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जिद के कारण जो बिहार में शराबबंदी कानून लाया गया है वो एकदम फेल है। इसके कारण आम जनता जो है वो परेशान हो रही है। बहरहाल अब बने रहे हमारे साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।